तो हेलो गाइस वेलकम टो मा यूटूब चैनल रितिक टेकनिकल सपोर्ट इस वीडियो में हम आपको बताएंगे samsung device में आप अगर facebook को इंस्टॉल करें दो कैसे आप यहाँ प्रभलम कोक्य करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओके वीडियो स्टर्ट करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लिछी का ब्लक्या आइकून को प्रिस्ट कर लेना है जब आपको इस टाइब की प्राब्लम आती है तो सिंपल सा मैथड है आपको जाना है अपने सैमसंग डिवाइस की सेटिंग्स में देन आपको एपस पे क्लिक करना होगा इस पर सर्च अबरे पर क्लिक करें और यहां पर आपको Google Play Services और आपको Google Play Store इन दोनों की आपको search कर ले ना है करेंगे दन आपको सिंपल इनका डाटा क्लिन करना है ठीक है गुगल प्लेश सर्वीसिस एंड आपका गुगल प्लेश्टोर इन दोनों का ही आपको डाटा क्लिन करना है दन सेकेंड जो है आपका वह है default आप रहेगा यह तो आप show system apps पे click करिएगा यहां पर download search करना होगा तो आपको first में मिलेगा download manager और आपको second में मिलेगा downloads तो आपको simple इन दोनों पे click करना है तो आप इनके storage पे जाईएगा और simple आपको इनका data clean करना है तो मैं आपको फिर से रेपीट करूँगा यहाँ पे Google Play Services, Google Play Store, Download Manager and Downloads इन चारों का यह आपको data clean करना है और आपको अपने smartphone को restart करना है अब आप लोग ट्राइ करिएगा Facebook install करने का आपको कोई भी problem देखने को नहीं मिलेगी ओके सो टापिक इस कवर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जय मता दी